नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2021 की न्यू वैकेंसी के बारे में और इसी बारे में मैं आप सभी को पूरी जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि 25 मार्च से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने थे, लेकिन अभी तक इसकी कोई जानकारी नहीं निकल के आई है। तो पूरा इसी टॉपिक में बात करने वाला हूं और आप सभी को बताने वाला हूं कि क्या होने वाला है, एज में छूट वगैरह के बारे में बहुत सारी चीज़ें आप सभी को बताई जा रही हैं, उसके बारे में भी बहुत सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी को सबसे पहले मैं बता दूं कि एसएससी की वेबसाइट पे आप जाके विजिट करेंगे तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 25 तारीख को नोटिफिकेशन आना था, लेकिन 25 तारीख को नोटिफिकेशन नहीं आया। इवन वेबसाइट पे काम भी हुआ है, 25 तारीख को जो आपकी दिल्ली पुलिस की फाइनल आंसर की थी उसे भी जारी किया गया, लेकिन हमारा जो नोटिफिकेशन था उसे जारी नहीं किया गया और ना ही उसकी लिंक एक्टिवेट की गई। उसके बाद अगर हम बात करें कल की यानी 26 तारीख की, तो 26 तारीख को भी आप सभी को पता है कि एसएससी जो स्टेनोग्राफर सीएनडी वाला था उसकी भी फाइनल आंसर की थी उसे भी जारी कर दिया गया, लेकिन एसएससी जीडी कांस्टेबल का ना तो नोटिफिकेशन जारी किया गया और ना ही उसके बारे में कोई अपडेट दी गई है ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब ऐसे में जितने बार 50-60 लाख कैंडिडेट जो भी इसके लिए फॉर्म अप्लाई करने वाले थे वो सभी मतलब परेशान है कि कब इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, भर्ती पर रोक नहीं लग जाए, उम्र में छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो सबसे पहला काम ये था कि अगर मान लीजिए एसएससी को अगर इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं करना था, हालांकि वो टेंटेटिव डेट थी मैं मानता हूँ, लेकिन अगर नोटिफिकेशन जारी नहीं होना था तो उसके बारे में कोई अपडेट दे देनी थी कि इसकी जो अगली डेट होगी वो ये होगी, ताकि सभी लोग बेफिक्र हो जाते हैं। तो अब देखिए आगे करना क्या उसके बारे में बता देता हूँ। इससे पहले मैं आप सभी को बताऊंगा आपकी उम्र के बारे में, क्या उम्र में छूट मिलने वाली है। जैसा कि आप सभी को पता है 3 साल बाद भर्ती आई है, तो बहुत सारे लोगों का कहना है कि 18 से 25 साल वाले जो कैंडिडेट होंगे वो सभी इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो देखिए पहली बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि ऐसा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट या किसी भी वेबसाइट या किसी भी माध्यम से आप सभी को अब तक नहीं दिया गया है। तो जो बताने वाले हैं वो पता नहीं कि कैसे बता रहे हैं, हो सकता है उनका एसएससी से सीधा संपर्क हो और उन्हें सबसे पहले जानकारी दे दी गई हो कि 18 से 25 साल होगी। तो देखिए इसके बारे में कोई भी स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि अगर मुझे लगता है एज बढ़ती भी है तो मैक्सिमम एक साल की बढ़ेगी, यानी 18 से 23 की जगह 18 से 24 साल हो सकती है, लेकिन वो 2 साल बताया जा रहा है आप सभी को कि 2 साल बढ़ चुकी है। तो पता नहीं उन्हें नोटिफिकेशन कहाँ से मिला, जबकि नोटिफिकेशन वगैरह कोई भी अपडेट अपडेट नहीं किया गया है। यानी मन से कोई भी चीज़ बनाओ और वो आपको बता दी जाए तो उस चीज़ पर विश्वास नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहला काम ये है कि हमें करना क्या है कि जिससे कि हमारा नोटिफिकेशन भी आए और हमें उम्र में छूट भी मिल जाए। तो देखिए आप सभी को बता दें कि आज हम वेट करते हैं और जैसा कि आप सभी को पता है कि कल रविवार है आपका, और संडे के बाद हम मंडे को एक ट्विटर कैंपेन चलाएंगे और ट्विटर कैंपेन के माध्यम से हम अपनी जो भी बातें हैं उन्हें रखेंगे कि जल्दी से जल्दी इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाए और नोटिफिकेशन के साथ हम ये भी मांग उसमें रखेंगे कि हमें उम्र में छूट प्रदान की जाए, जिससे कि जितने बार ऐसे लोग हैं जो कि फॉर्म भरने से वंचित रह जाएंगे उम्र की वजह से, उन सभी को भी यहाँ पे मौका मिल सके। तो आप सभी से गुजारिश है कि आप फालतू के लफड़ों में ना पड़ के इस चीज़ को फॉलो करें। आपको स्क्रीन पे एक हैशटैग दिख रहा होगा ये वाला हैशटैग आपको यूज़ करना है और मेरी twitter account की आईडी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको स्क्रीन पे भी दिख रही होगी। इसे जाके आपको फॉलो करने, करना है। सॉरी, मंडे को हम इस, इसे 9 बजे हम अपना ट्वीट करना स्टार्ट करेंगे और पूरे दिन हम उसे ट्वीट करते रहेंगे कि जब तक हमारी चीज़ ऊपर तक ना पहुंच, पहुंच जाए। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि सभी लोगों को इसके बारे में पता चल सके। तो याद रखिएगा, मंडे का टाइम फिक्स किया गया है, 9 बजे हम सभी लोगों को एक साथ मिलकर ट्वीट करना है। वीडियो में आप सभी को स्क्रीन पे दिख रहा होगा जो ट्वीट का हैशटैग है वो भी आपको यू, ये यूज़ करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप मेरा twitter account है उसे जाके फॉलो कर लीजिएगा ताकि वहाँ पे जैसे मैं ट्वीट करूँ तो आप सभी उसे कंटिन्यू ट्वीट करें। देखिए बहुत सारे लोग इसमें भी चेंजेस कर देंगे कि नए उसके हैशटैग बता देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो उससे चीज़ें क्या होंगी, डिस्टर्ब होंगी, कोई भी काम नहीं हो पाएगा। हमारा टारगेट है कि कैसे भी करके जल्दी से जल्दी भर्ती स्टार्ट हो और मैक्सिमम लोगों को इसमें आवेदन करने का मौका मिले और इसमें एज की जो छूट दी जानी है वो छूट दी जा सके। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आप सभी को क्लियर हो गई होंगी। बाकी का भी कोई भी ऐसी कोई जानकारी नहीं है जो मैं आप सभी को शेयर कर सकूँ। बहुत सारे लोगों का हो सकता है ऊपर तक लिंक हो, वो आप सभी को जानकारी प्रोवाइड करा देंगे, आप वहाँ से जाके वीडियोस देख सकते हैं। फिलहाल की जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने आप सभी को बता दी है। आगे कोई भी अपडेट आएगी आप सभी को अपडेट करा दूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम का लिंक भी मिलेगा, उसे भी फॉलो करना मत भूलिएगा ताकि ग्रुप में कोई अपडेट दूँ तो आप सभी को मिल जाए। टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा और जो मेरा twitter account है वहाँ पे भी आपको फॉलो कर लेना है और हैशटैग वगैरह आपको दिख रहा होगा। तो मंडे को याद रखिएगा सुबह 9 बजे मॉर्निंग में सभी को मिलकर करना है। केवल आज का दिन और संडे का बीच में है, सभी लोग तैयार रहिएगा। उम्मीद करता हूँ आप ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को शेयर कर देंगे ताकि सभी लोगों तक ये पहुँच पाए और सभी लोग जो हम ये काम करना चाहते हैं इसे हम सक्सेस बना पाएँ। तो दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।